नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे IT sector की एक स्मॉल कैप कंपनी के बारे में, जो कि टाटा एलेक्सी को आने वाले टाइम में जो है टक्कर दे सकती है। और आने वाले टाइम की अगर बात करें तो जैसे कि semiconductor chip जो है टाटा एलेक्सी बना रही है, तो आने वाले कुछ ही टाइम बाद जो है जो ये कंपनी है जिसके बारे में हम बात करेंगे स्मॉल कैप कंपनी, वो कंपनी भी जो है semiconductor chip बनाने वाली है। तो इसके बारे में डिटेल में वीडियो देखते हैं। उससे पहले मैं हम बात करते हैं कि इसका जो प्राइस है वो काफ़ी कम है, पाँच सौ सात सौ रुपये है। तो मैं लेकर के चलता हूँ, अगर हम दो हज़ार रुपये की एस I P इस शेयर के अंदर कर देते हैं तो हमारा जो पैसा है वो कितना ग्रो कर सकता है वो देख लेते हैं दोस्तों। यदि कंपाउंडिंग की अगर बात करें तो न्यू लिस्टेड कंपनी है तो इसकी कंपाउंडिंग देखने को नहीं मिलेगी। तो हम कंपाउंडिंग मान के चलते हैं कि 25% कंपाउंडिंग ये स्टॉक हमें देता है आने वाले टाइम बाद। तो देखते हैं कि दो हज़ार रुपये हर महीने इसमें डालें तो हमारे जो पैसे हैं वो कितने बन सकते हैं आने वाले टाइम में। तो 25% की कंपाउंडिंग के अकॉर्डिंग दो हज़ार रुपये हमारे पाँच साल बाद बन जाएंगे दो लाख चालीस हज़ार रुपये। यदि हमारी इन्वेस्टमेंट की बात करें तो एक लाख बीस हज़ार रुपये की हमारी इन्वेस्टमेंट हो जाएगी, दो की जो कि दो दो हज़ार रुपये करके होगी। अब मैं लेकर के चलता हूँ आने वाले जो है दस सालों तक। दस सालों के बाद जो है हमारा जो पैसा है वो कितना ग्रो कर सकता है पच्चीस परसेंट की कंपाउंडिंग के अकॉर्डिंग। तो हमारा जो पैसा है वो बन जाएगा दोस्तों दस लाख छियासठ हज़ार रुपये। यदि हमारी इन्वेस्टमेंट की बात करें तो हमारी जो टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगी दस सालों के बाद वो हो जाएगी दो लाख चालीस हज़ार रुपये, जो कि दो हज़ार चालीस लाख रुपए कन्वर्ट हो जाएंगे दस लाख छियासठ हज़ार रुपये के अंदर, यदि पच्चीस परसेंट का भी ये कंपाउंडिंग दे देती है कंपनी तो। अब मैं लेकर के चलता हूँ पंद्रह सालों के बाद। तो पंद्रह सालों के बाद देखते हैं कि कितना ये पैसा बना सकती है। तो पंद्रह सालों के बाद यदि पच्चीस परसेंट का ही कंपाउंडिंग देती है तो हमारा जो पैसा होगा वो उनतालीस लाख रुपए होंगे और हमारी इन्वेस्टमेंट होगी सिर्फ और सिर्फ तीन लाख साठ हज़ार रुपये। अब इसी के अकॉर्डिंग देखते हैं कि यदि बीस साल तक होल्ड करते हैं इस शेयर को, स्मॉल कैप जो है IT share, उसके अकॉर्डिंग देखते हैं कि हमारा जो पैसा है क्या बन सकता है, क्योंकि ये IT sector का दिग्गज शेयर है और semiconductor chip के सेक्टर में भी ये जो है एंट्री ले रहा है, तो आने वाले टाइम में अच्छी खासी डिमांड इस शेयर की देखने को मिलेगी। तो यदि बात करें बीस सालों के बाद दो हज़ार रुपये की हर महीने की एस I P बीस सालों के बाद पच्चीस परसेंट की कंपाउंडिंग से बन जाएगी एक करोड़ सैंतीस लाख रुपए। यदि इन्वेस्टमेंट की टोटल की बात करें तो चार लाख अस्सी हज़ार रुपये की हमारी इन्वेस्टमेंट होगी और वो बन जाएगी एक करोड़ सैंतीस लाख रुपये यदि पच्चीस परसेंट की कंपाउंडिंग रहती है तो। और दूसरी मैं बता दूँ, ये small cap share है तो इसमें हाई रिस्क रहेगा और इसी के साथ साथ हाई रिवार्ड रहेगा दोस्तों। तो कंपनी की तरफ मैं लेकर के चलता हूँ। कंपनी का नाम है दोस्तों के पी I T technology. इसकी अगर बात करें तो आने वाले टाइम में जो है जो semiconductor जो चिप है दोस्तों वो ये कंपनी बनाने वाली है। इसी के साथ साथ यदि बात करें इनके बिजनेस की तो Europe, USA, Japan, China, Thailand और इंडिया में इनका जो है टोटल बिजनेस है, इनकी इंडस्ट्री है। और ये 6000 प्लस के जो है auto believers across the global बनाते हैं और अलग-अलग software, AI, digital solution provide करवाते हैं अलग-अलग इंडस्ट्री को। आने वाले टाइम की अगर बात करें तो इंटरनेट का जो है दौर है दोस्तों, तो अच्छा खासा प्रॉफिट ये शेयर जो है बना सकता है। यदि बात करें शेयर प्राइस की तो छः सौ तीस रुपये के आसपास जो है ये शेयर देखने को मिल रहा है। दिग्गज शेयर है, small cap share है, रिस्क प्लस रिवार्ड दोनों ही रहेंगे दोस्तों। तो फिलहाल की बात करें तो 700 क्रॉस ये कर गया था और फिलहाल जो है छः सौ तीस रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। अच्छा खासा शेयर है। इसी के साथ देखें कि पॉजिटिव पॉइंट क्या है तो डिविडेंड पे आउट जो है ये कंपनी दे रही है सत्ताईस पॉइंट छियासठ परसेंट के आसपास का। इसी के साथ साथ जो डेप्टर डे है वो इम्प्रूव हो गया है एक सौ छप्पन से पचपन दिन के अंदर। इसी के साथ नेगेटिव पॉइंट ये है कि इसका जो ये स्टॉक जो ट्रेडिंग कर रहा है वो कर रहा है बुक वैल्यू से तेरह गुना ज़्यादा हो चुका है इसकी वैल्यू, रियल वैल्यू से दोस्तों, ठीक है। अब क्वार्टर यदि देखें तो क्वार्टर इसके लगातार बढ़ते हुए मिलेंगे, ठीक है। बयालीस करोड़, बावन करोड़, साठ करोड़, उसके बाद पैंसठ, उसके बाद सत्तर करोड़, लगातार ग्रोथ मिल रही है, ठीक है, क्वार्टरली में। इसी के साथ यदि देखें कि सेल ग्रोथ कैसी कर रही है तो सेल भी लगातार ग्रोथ होती हुई मिलेगी। 517 करोड़ का बिजनेस टोटल, उसके बाद 540 करोड़ का, उसके बाद पाँच सौ सड़सठ, उसके बाद पाँच सौ इक्यानवे करोड़, फिर जो है 622 करोड़ का नेट जो है सेल हुआ। अब मैं लेकर के चलता हूँ ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर, देखते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इसके जो प्रॉफिट है कैसे ग्रो कर रहे हैं। तो आप देखोगे कि 2018 में जो नेट प्रॉफिट थे वो नेगेटिव थे, उसके बाद 2019 में चौवन करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ, उसके बाद 148 करोड़ का, और उसके बाद अभी की बात करें तो 160, 146 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ है। लेकिन इसमें जो है लास्ट क्वार्टर का जो है प्रॉफिट ऐड होना रहता है, तो वो ऐड होने के बाद जो है पिछले साल के मुकाबले में ज़्यादा इसके प्रॉफिट देखने को मिलेंगे 2021 के। इसी के साथ साथ जो सेल है वो भी लगातार ग्रो कर रही है। अब देखते हैं कि कंपाउंडिंग, तो कंपाउंडिंग आप देखोगे तो एक साल की जो कंपाउंडिंग है तीन सौ सड़सठ परसेंट की है, जो कि कोई मायने नहीं रखती, क्योंकि एक साल में जो है कंपाउंडिंग नहीं समझ सकते कि कितना होता है। तो कंपाउंडिंग की अगर बात करें तो एवरेज रेट ऑफ रिटर्न लंबे समय में पता चलता है दोस्तों। अब दिखाता हूँ मैं आपको इसके पास रिजर्व में पैसे कितने, तो पैसे इसके पास जो है अच्छे खासे एक हज़ार चार करोड़ के जो है सेविंग में पैसे, और बोरिंग की बात करें, कर्ज की बात करें तो 210 करोड़ का कर्ज है, जो कि रिजर्व के मुकाबले में पांचवें हिस्से का ही कर्ज है इस कंपनी के पास दोस्तों। अब देख लेते हैं promoter F I D I की होल्डिंग। तो प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें चालीस परसेंट की, एफ I की बीस परसेंट की, डी आई की तेरह परसेंट की, पब्लिक की चौबीस पच्चीस परसेंट की होल्डिंग है दोस्तों। अब इसका कंपेयर कर लेते हैं दोस्तों टाटा एलेक्सी के साथ के पी I T technology का। देखते हैं कि रिटर्न के मुकाबले में जब से लिस्टिंग हुई है इस, इस कंपनी की, उस तब से लेकर के अब तक की कैसी रिटर्न दे रही है। तो पाँच दिन की अगर बात करें तो टाटा एलेक्सी ने जो है छः परसेंट का रिटर्न दिया है और के पी I T technology ने तीन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया दोस्तों। अब यदि एक महीने की बात करें तो एक महीने में देख लेते हैं, एक महीने में जो है सत्ताईस परसेंट के रिटर्न टाटा एलेक्सी ने दिया है, के पी I T technology ने तीन परसेंट के जो है पॉजिटिव रिटर्न दिया है। क्योंकि गिरावट जो है कुछ टाइम से चल रही है, इस वजह से जो है प्रॉफिट देखने को नहीं मिल रहा के पी I T technology में।
यदि बात करें छः महीने की तो छः महीने में जो है के पी I T technology ने एक सौ छः परसेंट के रिटर्न दिए है, टाटा एलेक्सी ने जो है तिहत्तर परसेंट के रिटर्न बनाए हैं दोस्तों छः महीने में। अगर एक साल की अगर बात करें तो एक साल में जो है तीन सौ पैंसठ परसेंट के रिटर्न दिए हैं के पी I T technology ने और टाटा एलेक्सी ने 160 परसेंट के रिटर्न दिए हैं दोस्तों, जो कि एक ज़बरदस्त ग्रोथ है टाटा एलेक्सी के अंदर भी। यदि बात करें के पी I T technology की पाँच साल की, तो क्योंकि ये न्यू लिस्टेड कंपनी है तो इसकी जो जो रिटर्न है दोस्तों वो 2019 से देखने को मिलेंगे। और यदि टाटा एलेक्सी की बात करें तो ये लॉन्ग टर्म से चल रही है। तो यदि बात करें 2019 से लेकर 2021 के जो रिटर्न है के पी I T technology के, लगभग जो है 480 परसेंट के रिटर्न है और टाटा एलेक्सी के जो रिटर्न है वो 916 परसेंट के रिटर्न है सिर्फ पाँच साल में। तो स्टॉक दोनों ही ज़बरदस्त है, लेकिन के पी I T technology जो है वो हाई रिस्क और हाई रिवॉर्ड जो है शेयर है दोस्तों। आने वाले टाइम की अगर बात करें तो के पी I T technology का जो बिजनेस है वो विदेशों में है, तो ये स्ट्रॉन्ग कंपनी है और एक पॉजिटिव पॉइंट हो जाता है दोस्तों, क्योंकि यदि इंडिया में डिमांड इसकी नहीं रहती तो लेकिन इनका बिजनेस विदेशों में विदेशों में है तो अच्छा खासा जो है प्रॉफिट फिर भी ये अर्न कर लेगी कंपनी। तो आप इसमें जो है इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर सकते हैं स्मॉल अमाउंट के साथ, क्योंकि हाई रिस्क की है ये कंपनी, तो इसी के साथ साथ जो है रिवॉर्ड भी अच्छा खासा दे सकती है आपको बना करके। तो वीडियो ये कैसा लगा, कंपेयर कैसा लगा ज़रूर बताइएगा दोस्तों, और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.